हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कोई भी Abortion पिल्स खाते हैं, यानी कि unwanted kit, Mifegest kit, clear kit, कोई भी Abortion पिल्स आपने यूज़ की है तो मोस्टली लोगों का ये सवाल होता है कि मैडम हमने Abortion पिल्स खा ली, ब्लीडिंग हो गई, पीरियड्स आ गए, उसके बाद में हमको pregnancy test कब करना चाहिए। इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। जब भी आप unwanted kit का या मिफेजेस्ट किट का यूज़ करते हैं तो आ, आपके जब भी पीरियड्स आते हैं, पीरियड बंद हो जाते हैं, यानी कि ब्लीडिंग किसी को पाँच दिन चलती है, किसी को आठ दिन, किसी को दस दिन, तो जब भी आपकी ब्लीडिंग बंद होती है तो आ, मैं जो रिकमेंड करती हूँ पेशेंट को कि अगर आपकी ब्लीडिंग अच्छी खासी हो गई है, आपकी प्रेगनेंसी के सिम्टम्स जो आ रहे थे वो भी चले गए, तो इसके बाद में हमको pregnancy test कब करना चाहिए? क्योंकि pregnancy test करने के से हम ये कंफर्म नहीं कर पाते कि आपका Abortion कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ। हाँ, सिर्फ हम ये जरूर जान सकते हैं कि आपकी बॉडी से बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल गया कि नहीं, यानी कि हमारी जो प्रेगनेंसी है वो डिस्कनेक्ट हुई या नहीं हुई, ये हम जान सकते हैं। पर अगर आपको ये जानना है कि मेरा Abortion कंप्लीट हुआ या नहीं, तो इसके लिए तो आपको अल्ट्रासाउंड करवा के देखना पड़ता है, यानी कि यूएसजी या सोनोग्राफी हम करवाते हैं, जिससे कि हमको क्लियर होता है कि आपकी जो यूट्रस है उसमें कुछ रिटेंशन प्रोडक्ट नहीं बचा हुआ है, इनकम्प्लीट Abortion तो नहीं है, आ, पूरी यूट्रस खाली हुई कि नहीं हुई, ये हम अल्ट्रासाउंड के द्वारा अच्छे से देख पाते हैं और उसी से हम क्लियर कर पाते हैं कि आपका Abortion कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ। अब हम बात करें pregnancy test का, तो pregnancy test आपको जब भी आपके पीरियड्स बंद होते हैं, यानी कि ब्लीडिंग आपको पाँच दिन हुई, सात दिन हुई या दस दिन हुई, तो जब भी ब्लीडिंग बंद होती है उसके वन वीक के बाद में, यानी कि ब्लीडिंग बंद होने के सात दिन के बाद में हम पहला pregnancy test करते हैं, यानी कि UPT करते हैं। उसमें देखते हैं, क्योंकि पहला जो हमारा pregnancy test होता है, Abortion पिल्स खाने के बाद जो पीरियड आया उसको बंद होने के बाद में हमारा जो फर्स्ट pregnancy test होता है वो इतनी जल्दी नेगेटिव नहीं आता है। बहुत कम पेशेंट का, यानी कि 25% पेशेंट का ओनली इतनी जल्दी नेगेटिव आ जाता है और मोस्टली लोगों का 28 डेज या ट्वेंटी डेज के बाद ही नेगेटिव आता है। तो मैं जो पेशेंट को रिकमेंड करती हूँ कि जब भी आपकी ब्लीडिंग बंद हो उसके एक हफ्ते बाद आपको टेस्ट करना है। इसके बाद में अगर उसमें दो लाइनें आती है, यानी कि वो वीकली पॉजिटिव आता है, एक लाइन तो डार्क दूसरी लाइट आती है, तो जब भी आप टेस्ट करते हो उसके 10 दिन बाद आपको फिर से एक टेस्ट और करना। जब 10 दिन के बाद में आप टेस्ट करेंगे तो वो टेस्ट आपका नेगेटिव आ जाएगा, यानी कि जब ब्लीडिंग बंद हुई उसके 17 दिन में आपने टेस्ट किया तो वो नेगेटिव आ जाता है। ओके, अब मोस्टली लोगों का सवाल ये रहता है कि मैडम हमने Abortion पिल्स भी खा ली, ब्लीडिंग भी अच्छी हो गई, पीरियड्स भी अच्छे खुल के आ गए और pregnancy test हमारा नेगेटिव आ गया, राइट। तो क्या आ, हम ये तो नहीं कंफर्म कर पाते कि हमारा Abortion कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ, पर इस टेस्ट के द्वारा हम एक चीज जरूर जान पाते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी की ग्रोथ हो रही है या रुक गई है। अगर आपका pregnancy test नेगेटिव आ गया, क्लियर नेगेटिव है, तो हम दावे के साथ कह सकते हैं कि आपकी प्रेगनेंसी की ग्रोथ तो पूरी तरह से रुक गई है, मतलब बच्चे की ग्रोथ नहीं हो रही है। ओके, अगर आपने Abortion पिल्स खा ली, पीरियड भी अच्छे से आ गए, आपने ब्लीडिंग बंद होने के 7 दिन बाद एक टेस्ट किया, वो भी पॉजिटिव आ रहा है, यानी कि दोनों लाइनें डार्क आ रही है, तो फिर ऐसी कंडीशन में आपको तुरंत यूएसजी यानी कि अल्ट्रासाउंड करवा के देखना पड़ता है कि आखिर क्या कंडीशन है, बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल अभी तक डाउन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट की बॉडी में बीटा एचसीजी हार्मोन्स का लेवल ज़्यादा हो जाता है तो उसको डाउन होने में काफ़ी टाइम लगता है। ओके, तो ऐसी कंडीशन में आप यूएसजी करा के देख सकते हैं। बाकी अगर आपने फर्स्ट टाइम pregnancy test किया था, यानी कि Abortion पिल्स खाने से पहले हम जब टेस्ट करते हैं तो उसके दोनों लाइनें डार्क आती है, राइट। अब हमने Abortion पिल्स खा ली, ब्लीडिंग भी हो गई, पीरियड बंद हो गए, पीरियड बंद होने के 1 वीक के बाद हमने टेस्ट किया तो उसमें दोनों लाइनों में बहुत फर्क आएगा, यानी कि उसमें दो लाइनें रहती है, एक सी पे आती है, एक टी पे आती है। तो चाहे प्रेगनेंसी हो या ना हो, कंट्रोल की लाइन तो आती ही है। अगर आपको प्रेगनेंसी है तो टी पे भी लाइन आएगी, अगर आप प्रेग्नेंट नहीं है तो टी पे कोई लाइन नहीं बनेगी। ओके, तो जब भी हम ब्लीडिंग बंद होने के 1 वीक बाद टेस्ट करते हैं तो आपको एक लाइन तो डार्क, दूसरी लाइट आएगी। अगर आप इसके बाद 10 दिन के बाद में एक टेस्ट और करते हैं तो उस टेस्ट में आपका pregnancy test नेगेटिव आ जाता है। तो इससे हम ये कंफर्म कर पाते हैं कि आपकी जो प्रेगनेंसी की ग्रोथ है वो पूरी तरह से रुक गई है। ओके।